हेलो व्यूअर्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं झट से बनने वाले आलू के हलवे की रेसिपी। कम मेहनत में, आसानी से और कम Ingredients का इस्तेमाल करके बहुत ही टेस्टी और रसीला aloo ka halwa बनकर तैयार होता है। अगर आपने इस हलवे को अभी तक नहीं बनाया है तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। aloo ka halwa बनाने के लिए हमने 750 ग्राम बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। इन आलू को ठंडा कर कर हमने छील लिया। हमने जो उबले हुए आलू लिए हैं उनको इस तरह से हम ग्रेटर की मदद से कद्दूकस कर लेंगे। देखिए, आप आलू को अगर ग्रेट ना करना चाहो तो पोटैटो मैशर या फिर फोक की मदद से आलू को अच्छी तरह मैश भी कर सकते हो। तो इस तरह से हमने सारे आलू को कद्दूकस कर लिया है। हलवा बनाने के लिए हमने पैन में 3 tbsp घी लिया है। घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू, और आलू को हमें घी में लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए भूनते रहेंगे। देखिए, आप इस हलवे को बनाने के लिए डालडा घी या फिर तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन देसी घी का इस्तेमाल करने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा, क्योंकि आलू के हलवे में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आलू की घी में अच्छे से भुनाई करना। आपने देखा होगा कि इस हलवे को बनाने के लिए हमने सिर्फ 3 tbsp घी का इस्तेमाल किया है। तो इस तरह से हम लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर आलू को घी में तब तक भूनेंगे जब तक आलू का कच्चापन दूर ना हो जाए। इस हलवे को आप नॉन स्टिक पैन में बनाएंगे तो इसे बनाना आपके लिए और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। इसकी भुनाई करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो हो सके तो आप नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल कीजिएगा। इसे लगातार चलाते हुए हमने 10 मिनट तक अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा चेंज होने लगा है, लेकिन आलू के कच्चेपन को दूर करने के लिए हमें इसकी थोड़ी और भुनाई करनी होगी। तो 5 से 7 मिनट के लिए इसे और भून लेंगे। लगातार चलाते हुए 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनने के बाद हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। चीनी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी मेज़र कर सकते हैं। हमने यहाँ पर 200 ग्राम चीनी ऐड की है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चीनी को मेल्ट होने देंगे।
इसे बढ़िया सा कलर और फ्लेवर देने के लिए आप इसमें एक टेबलस्पून जितना केसर वाला दूध भी ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और चीनी ने पानी छोड़ना भी शुरू कर दिया है। इस स्टेज पर हम इसमें एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और इसे बढ़िया सा कलर देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे orange food colour. Food colour यहाँ पर बिल्कुल optional है। तो यहाँ पर हमने एक टेबलस्पून पानी में एक चौथाई टीस्पून ऑरेंज फूड कलर को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ऐड कर दिया और हमें इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक इसमें से घी ना रिलीज़ होने लगे। पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर और भूनने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें से घी रिलीज़ होने लगा है। तो यहाँ पर हमारा जो रसीला और मखमली aloo ka halwa है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे सर्व कर लेंगे। तो देखा आपने कैसे झटपट हमने कम Ingredients का इस्तेमाल करके बहुत ही आसानी से aloo ka halwa बना लिया। अब हम इसे ड्राई फ्रूट्स से गार्निश कर लेंगे। तो garnishing के लिए हम इसमें काजू और बादाम ऐड कर रहे हैं। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। सो गाइस, आलू के हलवे की ये मज़ेदार सी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर से दबाएँ। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।